Hello everyone, welcome to Tejas career academy. Guys आज है एटीन्थ ऑफ अप्रैल और आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे आज जो क्वेश्चंस रखा गया है यहाँ पे 17 और 18 दोनों को मर्ज करके रखा गया है, ठीक है। 17 अप्रैल और 18 अप्रैल को मर्ज करके रखा गया है। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे सामाजिक आर्थिक सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण 2023 का शत प्रतिशत लक्ष्य पूरा करने वाला राज्य का पहला जिला कौन सा है? तो याद रखेंगे आप कि सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण शुरू कब हुआ? शुरू हुआ फर्स्ट अप्रैल को, एक अप्रैल को, ठीक है, एक अप्रैल को। पर्पस क्या था इसका? तो सरकार की योजनाओं से, सरकार की योजनाओं से वंचित लोगों तक इसका लाभ पहुंचाना, ठीक है। कितने लोग ऐसे हैं, योजनाएं, सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं उससे वंचित जितने भी लोग हैं उन सभी तक इसका, इसका लाभ पहुंचाने के लिए सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण 2023 ऑर्गेनाइज किया जा रहा है एक अप्रैल से छत्तीसगढ़ राज्य में, ठीक है। अब बात आती है कि शत प्रतिशत लक्ष्य, तो अगर आपको पता होगा तो वन डे, एक दिन में शत प्रतिशत लक्ष्य पंचायत के लेवल पे अगर हम बात करें तो पंचायत में कौन सा है? बम्हनी। लेकिन यहाँ पूछा गया है जिला, तो याद रखिएगा 16 दिनों में पूरे जिले में शत प्रतिशत दिनों में जिले की अगर हम बात करें तो एक जिले में बालोद, क्लियर रहेगा बालोद। वहीं अगर दूसरे जिले के बारे में आपसे बात करें, सेकंड नंबर पे कौन सा जिला है, तो सेकंड नंबर पे आपका कोंडागांव, जिसने अपने जिसने अपने लक्ष्य का शत प्रतिशत की अगर हम बात करें, शत प्रतिशत eighty three percent, eighty three percent सबसे पहले इसने कंप्लीट कर लिया था। और बालोद जो है 16 दिनों में बालोद जिले में पूरा सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण पूरा कर लिया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बन जाएगा आपका ए, that is Balod, ठीक है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है राज्य के राजकीय पशु के संरक्षण एवं संवर्धन हेतु किस राज्य से वन भैंसों को लाया जा रहा है या लाया गया है? तो याद रखिएगा कि हमारा राजकीय पशु जो वन भैंसा है इसकी संख्या में लगातार गिरावट हो रही है, लगातार डिक्रीमेंट हो रही है इसके नंबर्स में। तो इनको बचाने के लिए, इनको संरक्षित करने के लिए राज्य सरकार द्वारा आसाम के, ध्यान रखिएगा आसाम के Manas national park, Manas national park से वन भैंसे मंगवाए गए, ठीक है, नेशनल पार्क, ठीक है, वन भैंसे मंगाए गए हैं। रखा कहाँ जाएगा? तो इसको रखा जाएगा बार नवापारा में। कहाँ पर? बार नवापारा, महासमुंद एंड बलौदा बाजार, बार नवापारा राष्ट्रीय उद्यान में रखा जाएगा वन भैंसों को, ताकि छत्तीसगढ़ का जो राजकीय पशु है उसका संरक्षण और संवर्धन हो सके। तो पूछा गया था कि किस राज्य से वन भैंसों को लाया गया, करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपका बी। कितने लाए गए? तो चार वन भैंसों को लाया गया है इसके, इसके संरक्षण और संवर्धन के लिए।
अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस स्थान पर नवीन बीपीओ सेंटर की स्थापना की जाएगी? तो याद रखिएगा, हाल ही में यानी कि 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री के द्वारा, मुख्यमंत्री के द्वारा रायपुर कलेक्ट्रेट के सामने, ठीक है, रायपुर कलेक्ट्रेट के सामने जो मल्टी लेवल पार्किंग है उसके फिफ्थ फ्लोर पे बीपीओ सेंटर, बीपीओ सेंटर खोला जाएगा। ध्यान रखिएगा, बीपीओ सेंटर जहां पर data analytics, data, data analytics, data analytics, ठीक है, इसके अलावा call centre, call centre, chat support, customer support, ठीक है, chat support, customer support, customer support, इसके अलावा, इसके अलावा आउटसोर्सिंग, आउटसोर्सिंग, इन सभी चीज़ों को इंक्लूड किया जाएगा, जिसमें 500 सीटर्स होंगे, 500 सीटर्स बीपीओ सेंटर होगा और इससे राज्य के युवाओं को रोजगार और आत्मनिर्भर होने में सहायता मिलेगी। ठीक है, रोजगार और आत्मनिर्भरता, ध्यान रखेंगे, आत्मनिर्भरता में सहायता मिलेगी। क्लियर है? तो कहाँ शुरुआत होगा? मुख्यमंत्री ने रायपुर में भूमि पूजन किया है, रायपुर में, ठीक है, कलेक्ट्रेट परिसर के सामने मल्टी लेवल पार्किंग के फिफ्थ फ्लोर पे। ओके, आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन है, आंगन में शिक्षा मेला का आयोजन कब किया जाएगा? तो आंगन में शिक्षा कितने साल हो गए? थ्री, थर्ड, दो साल कंप्लीट हो गए हैं और आंगन में शिक्षा का तीसरा साल चल रहा है। आंगन में शिक्षा 3.0 स्टार्ट होगा, कौन सा? 3.0, ठीक है। आंगन में शिक्षा मेला, मेला का आयोजन 25 अप्रैल, कब? 25 अप्रैल को, ध्यान रखिएगा, 25 अप्रैल को मेले का आयोजन। Purpose smart mother, smart mother और सुघर पढ़वैया, सुघर पढ़वैया, सुघर पढ़वैया, सभी कार्यक्रम को एक साथ मिला करके इस आंगन में शिक्षा कार्यक्रम का, आंगन में शिक्षा मेला का आयोजन किया जाएगा और 3.0, 3.0 का कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। क्लियर है? हाल ही में इस कार्यक्रम को स्कॉच सिल्वर, ध्यान रखिएगा, स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कौन सा अवार्ड? स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आंगन में शिक्षा कार्यक्रम किसके द्वारा चलाया गया? तो आंगन में शिक्षा कार्यक्रम यहाँ छत्तीसगढ़ में जितने भी स्कूल शिक्षिकाएं हैं, महिला शिक्षक हैं, उनके द्वारा शुरू किया गया था। और इसी में स्मार्ट मदर, घर में जो महिलाएं हैं, जो कामकाजी महिलाएं हैं, उन सभी के लिए, और जो घर में रहती हैं, हाउसवाइफ हैं, उनको अपने बच्चों के पढ़ाई के प्रति जागरूक करने के लिए आंगन में शिक्षा कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया था। तो करेक्ट आंसर कहाँ बनेगा यहाँ पर? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल, मेले का आयोजन twenty fifth of April. Okay, अगला क्वेश्चन है, गांव अभी जियत है पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो गांव अभी जियत है किसके द्वारा लिखा गया है? तो याद रखिएगा श्री अशोक नारायण बंजारे, अशोक नारायण नारायण बंजारे के द्वारा लिखा गया है, अशोक नारायण बंजारे के द्वारा लिखा गया है। हाल ही में शिक्षा मंत्री प्रेमसाय सिंह टाक प्रेमसाय सिंह टेकाम प्रेमसाय सिंह टेकाम के द्वारा इसका विमोचन हुआ है। ठीक है, अब बात आती है गांव अभी जियत है, इसमें क्या है? तो ये कहानियों का संकलन है और कहानियों के संकलन में अगर आप देखेंगे तो टोटल इसमें 18 कहानियां हैं। साथ ही साथ अशोक नारायण बंजारे जी को best administrative and innovation award से भी सम्मानित किया जा चुका है। साथ ही साथ साथ ही साथ इनकी कुछ इनकी कुछ विधाएं हैं, यानी कि इनका कुछ रचनाएं हैं, उन सभी को आप याद रखेंगे, जैसे हृदय के हृदय के सपना, गढ़ कलेवा, अंतस के मोरा, ये सारी चीजें इनकी कहानियां हैं, इनके रचना है। ठीक है, अशोक नारायण बंजारे जी का। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है गांव अभी जियत है पुस्तक किसके द्वारा विमोचित हुआ? प्रेमसाय सिंह टेकाम। कौन है? शिक्षा मंत्री। Correct option A. लेखक कौन है? राइटर श्री अशोक नारायण बंजारे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य विभाग ने स्वच्छ भारत मिशन के तहत छत्तीसगढ़ के कितने जिलों को पुरस्कृत किया? तो याद रखना है कि टीबी उन्मूलन को लेकर के, टीबी उन्मूलन को लेकर, ठीक है, टीबी उन्मूलन को बढ़ावा देने और उसके प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए बढ़ाने के लिए राज्य के चार जिलों को राज्य के चार जिलों को केंद्रीय स्वास्थ्य विभाग ने स्वच्छ भारत मिशन के तहत, स्वास्थ्य विभाग ने स्वच्छ भारत मिशन के तहत सम्मानित किया गया है। कौन कौन सा जिला? बलौदा बाजार, बलौदा बाजार, धमतरी, धमतरी, बस्तर, ठीक है, बलौदा बाजार, धमतरी, बस्तर और आपका कांकेर, ये चार जिलों को सम्मानित किया गया है। क्लियर रहेगा, क्लियर रहेगा। अब हम इसके बाद अगर देखेंगे नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पर टीबी उन्मूलन को बढ़ावा देने के लिए। नेक्स्ट हम अगर बात करें तो ध्यान रखिएगा कि यहीं पर यहीं पर हाल ही में कांकेर को, कांकेर जिला को आयुष्मान भारत योजना के तहत पुरस्कृत किया गया है सर्वाधिक आयुष्मान कार्ड रजिस्ट्रेशन के लिए। क्लियर रहेगा। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कांकेर जिला को ही स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं को और कार्यक्रमों को लागू करने के लिए राज्य स्तर पर पुरस्कृत किया गया है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका बी, दैट इज फोर. कौन कौन से जिले शामिल हैं? बलौदाबाजार, धमतरी, बस्तर, गरियाबंद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हीमोफीलिया दिवस वर्ल्ड हीमोफीलिया फेडरेशन के संस्थापक, वर्ल्ड हीमोफीलिया हीमोफीलिया फेडरेशन के संस्थापक, ठीक है, फेडरेशन के संस्थापक शावनेल, ठीक है, शावनेल, सावनेल। वर्ल्ड हीमोफीलिया फेडरेशन के संस्थापक सावनेल के जन्म दिवस के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि हीमोफीलिया से रिलेटेड जागरूकता जागरूकता, रक्त संबंधी विकार, ठीक है, रक्त स्राव संबंधी विकार, इन सभी के लिए पहली बार स्नावेल ने, ठीक है, स्वानेल ने सबसे पहले यहाँ पर क्या किया था, उपचार की चिकित्सा पद्धति की खोज की थी। क्लियर रहेगा। कब मनाया जाता है तो याद रखना है आपको सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को, 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। किसने शुरू की? तो वे वर्ल्ड हीमोफीलिया फेडरेशन के संस्थापक स्नॉनेल की द्वारा जागरूकता, हीमोफीलिया के प्रति जागरूकता, रक्त स्राव संबंधी कोई भी विकारों से संबंधित छुटकारे के लिए इन्होंने चिकित्सा पद्धति की खोज की थी और चिकित्सा पद्धति के बाद तभी से सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया जाने लगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस राज्य में 125 फीट ऊंची अंबेडकर प्रतिमा स्थापित किया गया है? तो याद रखेंगे आप, तेलंगाना राज्य में, तेलंगाना में, तेलंगाना में राज्य सचिवालय के निकट, राज्य सचिवालय के निकट हुसैन सागर झील, हुसैन सागर झील के किनारे बी आर अंबेडकर जी की, हुसैन सागर झील के किनारे बी आर अंबेडकर जी की भारत की सबसे ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है। ठीक है, सबसे ऊंची प्रतिमा, भारत की सबसे ऊंची, भारत की सबसे ऊंची प्रतिमा बी आर अंबेडकर जी की कहां पे लगाई गई है? कहां पर लगाई गई है? हुसैन सागर झील के पास। किसके द्वारा, किसके द्वारा अनावरण किया गया? के चंद्रशेखर राव। ठीक है, के चंद्रशेखर राव कौन है? तेलंगाना के मुख्यमंत्री। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका डी। हाल ही में, हाल ही में हम 14 अप्रैल को, 14 अप्रैल को क्या मनाए हैं? Doctor B R Ambedkar ji की बर्थ एनिवर्सरी। इसके अलावा इक्वलिटी डे के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है, नॉलेज डे के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है 14 अप्रैल को। करेक्ट ऑप्शन यहां पर बनेगा आपका डी। अगला क्वेश्चन है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? तो ध्यान रखेंगे कि एट प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? सोमा मंडल, सोमा मंडल। और सोमा मंडल जब रिटायर होंगी कितने तारीख को? 30 अप्रैल को। तो इनके जस्ट बाद कौन आएंगे? अमरेंदु, अमरेंदु प्रकाश, अमरेंदु प्रकाश। कौन है अमरेंदु प्रकाश? ये है अभी सेल बोकारो के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, सेल बोकारो के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, ठीक है। कब बने सेल, सेल एग्जीक्यूटिव में अगर हम बात करें, सेल बोकारो के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कब बने? ये बने ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर 2020 को। उसके बाद से 2020 के बाद से ये लगातार सेल बोकारो स्टील प्लांट जो है उसका ईडी के रूप में काम कर रहे हैं। अब जैसे ही इनकी रिटायरमेंट होगी तो 30 अप्रैल के बाद अमरेंदु प्रकाश क्या बनेंगे? सेल के चेयरमैन, सेल चेयरमैन। क्लियर है? सेल के क्या बनेंगे? चेयरमैन। तो करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा? अमरेंदु प्रकाश। सोमा मंडल एट प्रेजेंट, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसे दिया गया है? तो फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब राजस्थान कोटा की रहने वाली, राजस्थान कोटा, राजस्थान कोटा की रहने वाली, ध्यान रखिएगा नंदिनी गुप्ता, नंदिनी गुप्ता को दिया गया है। 19 इयर्स नंदिनी गुप्ता को दिया गया है। अब ये नेक्स्ट इनके स्टेप क्या होगा? तो Miss World, Miss World beauty pageant, beauty pageant में, ब्यूटी पीजेंट में इंडिया का रिप्रेजेंटेटर बनेगी, इंडियाज रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे किसमें? मिस वर्ल्ड ब्यूटी पीजेंट में। क्लियर रहेगा? क्लियर रहेगा तो करेक्ट ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका नंदिनी गुप्ता, ठीक है। ये था आज का सेशन। अब बारी है आपके स्टूडेंट धर्मा की। स्टूडेंट धर्मा में आज का क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य के किस सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को स्वच्छता एवं बेहतर प्रबंधन के लिए पुरस्कृत किया गया? ध्यान से देखिएगा, राज्य के किस सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को स्वच्छता एवं बेहतर प्रबंधन के लिए पुरस्कृत किया गया है? और पुरस्कृत किसके द्वारा किया गया है? तो राज्य स्तर पर, ध्यान रखेंगे आप, राज्य स्तर पर 15 लाख रुपए दिए गए, ठीक है, 15 लाख रुपए दिए गए हैं। और ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? मैं आपको हिंट दे दूं, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला, ठीक है, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला में ये सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है और हाल ही में राज्य स्तर पर स्वच्छता और बेहतर प्रबंधन के लिए पुरस्कृत किया गया है मुख्यमंत्री के द्वारा। क्लियर रहेगा? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। लास्ट लेक्चर में हमने आपसे पूछा था कि भारत में, भारत में सबसे रिचेस्ट चीफ मिनिस्टर कौन है, तो उसका करेक्ट आंसर होगा जगन मोहन रेड्डी। कहाँ के हैं? आंध्र प्रदेश के सीएम। टोटल नेटवर्थ पांच सौ तिरसठ करोड़, 563 करोड़, ठीक है, पांच सौ तिरसठ करोड़ की संपत्ति है उनके पास। सबसे अगर हम कम की बात करें तो सबसे कम है बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के पास। क्लियर रहेगा? तो चलिए इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट और नए सेशन के साथ। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.